ढेर सारा आशीर्वाद देहब। ये चैनल के आप लोग सब्सक्राइब करी जा।
भोजपुरी पावर स्टार पवन सिंह का गाना ज़िंदगी आ रहा है वायरल भोजपुरी पे पंद्रह तारीख को। हिंदी भोजपुरी मिक्स सॉन्ग है ये और इस सॉन्ग की खूबियाँ ही हम आज आपको बताएंगे। वैसे तो आपने इसका ट्रीज़र देखा, बहुत ही बेहतरीन ट्रीज़र है। एक ऐसा ट्रीज़र है जिसमें हल्की सी झलक मिली है और पता चल गई है कहानी क्या है। तो आपको बता दें कि इस ट्रीज़र के माध्यम से एक कहानी चलती है जिसका किरदार पवन सिंह निभा रहे हैं। वो बंदा, उसे भगवान में विश्वास नहीं है, वो नहीं करता है पूजा पाठ, लेकिन जब उसकी ज़िंदगी में एक औरत आती है और उसका प्यार आता है तो उसे भगवान में भी आस्था हो जाती है। कुछ इस तरह की स्टोरी है इस गाने की। इस गाने के लिए बात करते हुए हम आपको बता दें कि इस गाने की म्यूज़िक डायरेक्टर हैं विनय विनायक, जिसके साथ पवन सिंह ने बहुत पहले काम किया था और अब पूरे दो साल बाद इन दोनों का एक सॉन्ग आ रहा है। तो ये स्पेशल इस बात से है। विनय विनायक इन दिनों खेसारी लाल यादव के साथ उनको कई हिट्स दे चुके हैं। उसके बाद अगर हम बात करते हैं सिंगर की, तो आपको बता दें कि रेणुका पनवार, जो कि बावन गज के गाने में उनकी आवाज़ आपने सुनी होगी और ये गाना अब तक का बहुत ही बड़ा सॉन्ग है। इस गाने को सभी बहुत पसंद करते हैं और हरियाणा की इस सिंगर के लिए पवन सिंह ने ये कहा है कि ये यूपी की लड़की है, भोजपुरी से इनका ताल्लुक है, लेकिन हरियाणा में इनका एक बहुत बड़ा नाम बन चुका है। ये हरियाणा की बहुत ही खूबसूरत सिंगर है। तो जो हाँ रेणुका के बारे में जानता होगा तो उनके बैकग्राउंड को भी जानता होगा कि रेणुका का ताल्लुक यूपी से है। इस गाने को लेकर पवन सिंह इसलिए भी ज़्यादा एक्साइटेड हैं। पहली बार तो वो किसी हरियाणवी सिंगर के साथ गा रहे हैं, विनय विनायक के साथ पूरे दो साल बाद काम कर रहे हैं और वायरल भोजपुरी से इनका एक अलग ही नाता है। वायरल भोजपुरी के साथ भी पवन सिंह पहली बार काम कर रहे हैं। इससे पहले उन्होंने इनके लिए हिंदी सॉन्ग गाया था और वायरल भोजपुरी से एक अलग ही कनेक्शन है पवन सिंह का। इस वायरल भोजपुरी के हिंदी के चैनल पर लगातार पायल देव के गाने आते रहते हैं, तो इसलिए पवन सिंह के लिए ये गाना बहुत खास बन गया है और ये गाना हिंदी और भोजपुरी दोनों में होगा। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए।
ये चैनल के आप लोग सब्सक्राइब करी जा।